नमस्कार दोस्तों, मैरिटल सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं। ये वीडियो लेडीज़ एंड औरतें ज़रूर देख सकती हैं, बट इसमें मैं एड्रेस आदमियों को कर रहा हूँ। इस मैरिटल वीडियो में मेरे को बताना है how men need to conduct themselves in the marriage vis-a-vis their wives. एक गुरु मंत्र, एक लाइफ सूत्र, एक बहुत बड़ा पुराना इंडिया का जो आप ज्ञान कह लो वो है, वो बताना चाह रहा हूँ। ध्यान से प्लीज़ सुनना। To start, whatever you will give to your wife, अपनी औरत को, अपनी अर्धांगिनी को, अपनी बीवी को जो भी आप देंगे, आदमियों को बता रहा हूँ, एड्रेस कर रहा हूँ, लाइफ सूत्र, वो आपको दस गुना करके वापस कर देगी। टेन एक्स रिटर्न्स मिलेंगे। Be extremely careful what are you giving her. अब प्यार दोगे दस गुना मिलेगा, रिस्पेक्ट दोगे दस गुना मिलेगी, कलेश करोगे उसकी लाइफ में दस गुना मिलेगा वो भी। And she will choose the time and place to do <laughs> give it back. ठीक है, इंस्टेंटेनियसली दोनों ही चीज़ें नहीं मिलेंगी, लेकिन उनका बैंक अकाउंट ऐसे ही चलता है। मैरिटल काउंसलर हूँ, बहुत कंसल्टेशंस करी हैं, एस्ट्रोलॉजर भी हूँ, पुरानी चीज़ों का भी लिंकअप है, नई चीज़ों का भी लिंकअप है। ट्वेंटी ट्वेंटी टू आ रहा है। It works what I am telling. Try to make your wife a strong woman. If she is already one, respect that. Do not make your wife छुई मुई and don't go and appreciate the छुई मुई पार्टी. होता है ना, एक प्लांट ऐसे टच करते हैं वो ऐसे हो जाता है, ऐसे वालों के साथ मत जाओ। स्ट्रॉन्ग बनाओ अपनी बीवी को, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग औरत ही लाइफ में आपकी लाइफ पार्टनर बन के आपको एक ऐसे मकाम पे ले जाएगी जहाँ वो ऐसे गगन के तले जहाँ गम भी ना हो, बस प्यार ही प्यार पले। अपनी घर में वाइफ की इनसिक्योरिटीज़ को एड्रेस करना है आपको। लेडीज़ बाय नेचर, औरतें, women by nature are insecure, which is very good, because जब आदमी वो केवमैन हज़ारों साल पहले बाहर जाता था शिकार करने, अगर औरत बैठ के सोती रहती और इनसिक्योर फील नहीं करती तो जानवर आके खा जाते, ह्यूमैनिटी नहीं बचती। तो औरतों को बनाया वैसे गया है एंड वो उनके डीएनए में हज़ारों साल की मेमोरी है। अब वो वाले काम तो नहीं रह गए इनसिक्योर के, तो अब इनसिक्योरिटी वो किसी अलग तरह की पाल लेती हैं। तो ऑलरेडी वो इनसिक्योर हैं, आपको वो शादी कर रही हैं सिक्योरिटी के लिए, तो सिक्योरिटी आपको देनी ही पड़ेगी। अनफॉर्चुनेटली जो माताएँ हैं उनकी मैरिड लाइफ में they never felt secure, now they want the security through the son, which is a very bad thing.
The security every female, every woman has to seek from the husband. If the husband doesn't give, then you don't trouble your son. He is not duty bound to give it to you. जो मैरिटल एक सिक्योरिटी, सुख और वो, अ, फाइनेंशियल होता है। बहुत लोग ये सारी बातें नहीं करते। इंडिया में इन सब चीज़ों को बहुत टैबू ही कहूँगा समझा जाता है, पर somebody needs to tell these things and I want to come and tell these things. आपको अपनी वाइफ की फाइनेंशियल, फिज़िकल सिक्योरिटी के जब आप सात फेरे लेते हैं, आप हिंदू धर्म के हिसाब से बता रहा हूँ, बाकी धर्मों में भी अपना कुछ ना कुछ होता ही है, ठीक है, तो आप उसकी इन चीज़ों को एड्रेस करने की लेते हैं। पैदा होके माँ की उसके लिए नहीं लेते, माँ के लिए पिताजी हैं, और जिनके पिताजी नहीं हैं उनको भी सिस्टम इन प्लेस पिताजी को रख के जाना चाहिए था। तो आप, मैं यहाँ नहीं कह रहा कि माताजी को बिल्कुल छोड़ के अपनी बीवी की नमस्ते करने लग जाओ, that is not the message, but the message is you should know your responsibility. माता जी का दूसरा बच्चा भी हो सकता है, बेटी भी हो सकती है, पेंशन भी हो सकती है, कुछ और भी हो सकता है, पर जिस लड़की को आप लेकर आए हो उसकी तरफ भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। आप अगर इन इनसिक्योरिटीज़ को एड्रेस करेंगे, खुल के चर्चा करेंगे, खुल के बात करेंगे, तो she will feel very very secured, और एक सिक्योर्ड औरत ही घर को जन्नत बनाती है। अगर माता जी इनसिक्योर्ड हैं तो उनकी इनसिक्योरिटी को विजाविज your father address करो, कि पिताजी को बोलो कि माताजी को आपने उम्र भर क्यों इनसिक्योर रखा। औरतों के नाम पे जब एफ डी और प्रॉपर्टी होती हैं तो घर में शांति आती है, फैक्ट है, पर इसका ये मतलब नहीं कि अब सिर्फ माताजी के नाम पे ही होगी उस परिवार की, जो नहीं आ रही है उसके नाम पे भी होगी। गवर्नमेंट ने भी वो कैरेट दे रखा है सब लोगों को, वो भी रजिस्ट्री में 2% कम देना है औरत के नाम पे, गवर्नमेंट को भी पता है। गवर्नमेंट ऑल्सो नोज कि जिन घरों में सुख शांति रहती है वो घर तरक्की करते हैं और सारे घर परिवार तरक्की करेंगे, देश की तरक्की अपने आप हो जाएगी। तो ये, ये जो कलेश घरों के अंदर है सास बहू वाला, ये इंडिया की जीडीपी में 2% शेव ऑफ कर रहा है। इस पे पता नहीं कितनों ने रिसर्च करी है नहीं करी। अगर जीडीपी इंडिया का 7% ग्रो कर रहा है तो 9% कर सकता है, अगर 9 करेगा तो 11 कर सकता है, इतना फ़र्क है। क्योंकि उस पर भी मैं वीडियोस बनाऊंगा about bad marriage and economy, bad marriage and investment. उसका वीडियो आप चाहते हैं कि how when the quality of marriage is bad या marriage is breaking, how you are destroyed financially, how you are not able to progress. One divorce sets you back by 10 to 15 years financially, and bad divorce can set you back by 20-25 years, and a divorce which happens over a period of 10 years तो लाइफ ही सुहा है, इमोशनली भी फाइनेंशियली भी ये। सो सात में से एक मैरिज टूट रही है इंडिया में आज के दिन, वो रेट हो गया है, which is, which is a very bad rate, चौदह परसेंट, मतलब हर सातवीं मैरिज टूट रही है। बाकी छः ऐसा नहीं कि झिंगा लाला चल रहा है वहाँ पे, वहाँ पे बहुत ही अच्छा और एक टूट रही है। अगर एक टूट रही है सात में से, तो सात में से तीन चार मैरिजेस भी डामाडोल हो सकती हैं आज के दिन। उस मैरिजेस को डामाडोल ना हो उसके लिए ये मैरिटल सीरीज़ है। अपने लोगों में शेयर करना और आदमियों को फिर दोबारा, I will not use the word warn, but बड़ी खलूसियत के साथ आपको सिंसेरिटी के साथ ये दोबारा एडवाइस दे रहा हूँ, जो भी आप अपनी बीवी को दोगे वो दस गुना वापस देगी। इस चीज़ को जब आप याद कर लोगे तो आपको खुद ही पता चलेगा मुझे उसको क्या देना है, क्योंकि आपको वो दस गुना वापस मिलना है। अगले दिन नहीं मिलेगा पर मिलेगा। तो start giving respect to your wife and start understanding her point of view, she will understand you ten times more. And जहाँ खेल ख़राब हो रखा है किसी कारण, तो हैव पेशेंस, इमीडिएटली नहीं मिलेगा, ये भी मैंने बताया है, पर मिलेगा ज़रूर। बहुत लोगों की मैरिड लाइफ में शुरू में इश्यूज़ नहीं होते, वहाँ दबंग पति होता है और पति को ऐसा लगता है कि बस मैंने तो सेट कर रखा है, मुझे तो सिर्फ इन्वेस्टमेंट के बारे में बता दे, ये बता दे, एंड वो अपनी वाइफ को ट्रीटमेंट उतना अच्छा नहीं देता, but he doesn't get anything back. उसको लगता है कि नहीं वो बड़ा अच्छा है, कुछ नहीं हो रहा उसको, वो सब कर्मा एक्यूमुलेट हो रहा है and the empire will strike back. <laughs> बच्चों की शादी के बाद में भी, बुढ़ापे में वो आपको सूद समेत चुका के ही जाना है। तो बी वेरी वेरी प्रैग्मेटिक। शुरू से ही जिनकी जल्दी शादियां हैं प्लीज़ ये अप्लाई करो। ये सूत्र समझ में आया, अच्छा लगा, ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखना, और अगर नहीं समझ में आया तो भी लिख देना, तो खुल के और अच्छे से बता दूंगा। और महिलाओं को रिक्वेस्ट है, अगर वो देख रही हैं, आपकी अगर कोई भी इनसिक्योरिटी है अपने मन में मत पालो, क्योंकि वो हैं जो हैं, अपने पतियों को बता दो। ये पतियों को बॉडी लैंग्वेज नहीं समझ में आती, ना इनको सटल मैसेजिंग समझ में आती। आदमी हैं सारे, इन आदमी सब आदमियों को खुल के कान में बताओगे ना ऐसे करके कि सुन मेरे को ये तकलीफ़ है, ये when you do these actions मैं अंदर से विचलित हो जाती हूँ, और जब मैं विचलित हो जाती हूँ तब मैं ऐसे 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 करके कुछ और एक्शन करती हूँ, एंड तू बुद्धू है नहीं समझ पाएगा, इसलिए मैं खुल के बता रही हूँ, ठीक है। तो औरतों को भी थोड़ा कम्युनिकेशंस अपनी बेटर करनी है, पतियों को खुल के बताना है। परिवार जो अच्छे से रह रहे हैं वहीं तरक्की है, तरक्की में ही सुख है। जितने भी ये ऐसे हो रहे हैं ये, ये इसलिए हो रहे हैं because they are not able to figure out the money part, the सुख part and future insecurity, and times are very very dynamic. तो पहले इन चीज़ों के बारे में बात करो, वीडियो कैसा लगा बताना, फैमिली ग्रुप्स पर शेयर करना, and please remember what men, when you invest you are getting ten x returns. Thank you.